हेलो फ्रेंट्स आप सभी का स्वागत है मेर यूटी चैनल में तो दोस्तो आज हम बात करेंगे दिल्ली पुलिस को आप अपनी ओनलाइन सिकायत कैसे दर्ज करें तो दोस्तो यदि किसी के साथ हरेस्मेंट या नियुद्पिलन हुआ है या फिर फिजिकली वाइलेंस उसके स आउंगा तब वीडियो सुरू चुले के लाशता देखेगा और आपको वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीज़ेगा तो दोस्तों सबसे पहले हम डैलीपुलिस.nice.in को ओपन करेंगे उसके बाद इस तरह से हॉम पेज सो करेगा हमें स्रटीजिन सर् उससलों सकते हैं तो इसको यहां से भी हम दरज कर सकते हैं लेकिन आयभोन जो दर्ज करनी काल्या है अपनी हरेस्मेंट और पासवर्ड क्या आप सकता होती है लेकिन वो हमारे पास अभी है नी तो उसके लिए हमें सबसे पहले यूजर आइडिय और पासफ़र जनरेट करने के लिए क्रिएट एल लॉग इन पर किलिक करना पड़ेगा क्रिएट लॉग इन जो हम किलिक करेंगे है हम मैं सगेड कर लेता हूँ अधर काड पी序 है तो हम ले सकते नहीं तो उड्र आइडी काड़ भी हम लेकिसकते हैं reconciliation card कर लेते हैं ऊसके बाद इसका नंबर हम mention कर देंगे यह मेरे बरने और उसके बाद जरी लंबर हम है यहां अपना डाइल करेंगे, लाइन टाइल लंबर को हम छोड़ देंगे, दोस्तो, email id है mandatory है, इसको भरना पड़ेगा, email id को यहां मैं अपनी email id mention कर देता हूँ, इसके बाद आता है दोस्तो, gender, यानि अपना gender हमें यहां select करना है, email id के बाद हमें gender select करना है, यहां हमें अपना address mention करना है, हमें इसमें भर देता हूँ अपना address, यह हो गया, उसके बाद street name, जो भी अपना address, पूरा complete address हम यहां mention करेंगे, अपना, जिस address पर आप रहते हैं, वो address यहां mention करेंगे, यह मैं इसको address भर देता हूँ, उसके बाद आता है टाउन सिटी जो भी आपका है वो यहां बरेंगे हैं यह मैंने बर दिया है उसके बाद आता है आपका नीचे तहशील वो यहां मैंसन कर देते हैं ठीक है उसके बाद दोस्तो अब पुछा इस्टेट या नी इस्टेट हम डाल देते हैं डैली उसके बाद कोई आता है दिस्टिक सहां कोई से बिल souvent आफ कर रहे हैं यहां मेंट्ट्रिक करें आफ आउसके बाद पुलिष इस्टेशन आपका नियरेसफ्ट सीटिशन कस ращना यहां इफेश और की इसके बाद आथा दोस्तों फिन character नहीं लेना है कोई भी इसमें हम character और numbers का बना जैसे manoj करके कुछ हम बना लेते हैं और यह मैंने one two three four five बनाया है security question हम इसमें two security question हमें add करने जैसे पूछा है my date of birth में mention कर देता हूं एक security question में यहां में date of birth अपनी mention करके इसको add करेंगे यह मैं इसको select कर लेता हूं पहले ठीक है यह select किये हमने उसके बाद इसको add कर देंगे उसके बाद second question और लेना पड़ेगा क्योंकि दो कम से कम इसमें हमें questions लेना है security question उसके next question मैंने ले लिया इसमें अपने चूजबल कोई सा भी आप चाहें ले सकते हैं ठीक है उसके बाद password दोस्तो यूजर नेम वो already किसी बना हुआ है तो इसलिए मैं दूसरा unique बनाना पड़ेगा तो मैं दूसरा username बना लेते हैं यहां पर mention करते हैं जैसे मैंने बनाए मनुज 325BS यह कुछ ही इस तरही से मैंने बना दिया है पासवर्ड है नहीं create कर लेते हैं दूस्तो पासवर्ड फ़लो सा unique हो एक one capital letter 8-8-123 करके कुछ भी आप अपना बना सकते हैं ठीक है उसके बाद यहां नीचे चेक कर लेंगे एक बार उसके बाद यह capture code हम यहां mention करेंगे इसको ठीक है इसको करने के बाद दोस्तों submit कर देंगे submit करने के बाद में तो दोस्तों हमारे mobile number पर एक OTP आएगा जिसको मैं इसको डाल देता हूँ अपने number पर ठीक तो दोस्तों OTP डाल कर यहां से verify कर देंगे verify करने के बाद दोस्तों हमारा जो login ID और password यह create हो चुका है अब हमने जो ID और password बनाए हैं उसकी दुआरा हम इसको login कर लेंगे तो दोस्तों ID और password के माद यह हम से इसको login कर लेंगे तो दोस्तो 로گ इन करने पाद इस तरह से pace हो करेगा Add new compliance पे कलिक करना है उसके बाद दोस्तों यीए pace हो करेगा इसमें याद हमें ये रखना है जो सिकायत आपको करने है नाम से करना है Swam वही ब्यक्ती है जिसके अधोर गराए है या फिर अन्य किसी नाम से आपको सिकायट दर्ज करानी है जो भी आप चाहें यहां इसमें मैंशन कर सकते हैं तो मैं इसको अपने नाम से स्वेम नाम से इसको दर्ज करा सकते हैं यहां अपना नाम, email id, mandatory नहीं चाहें तो लिख सकते हैं दरवाई नहीं यहां date of birth mention करेंगे यह मैं date of birth भर देता हूं इसमें ठीक है उसके बाद आता है mobile number यहां mobile number mention कर देंगे हम अपना इसके बाद आता है दोदो nature of complaint यह आपकी सिकायत किस तरीके से है किस तरीकी सिकायत आप करने जा रहे हैं यहां देखेगा इन में सब आपकी जो चाहें अगेंस्ट पब्लीक है नहीं कि आपकी लड़ाई जगड़ा या फिर किसी से कुछ हुआ है हरस्मेंट है तो अगेंस्ट पब्लीक आप किलिक करेंगे या साइबर क्राइम है तो साइबर क्राइम करना पड़ेगा आपको आना मैं यहां से अगेंस्ट पब्लीक आपके किलिक कर लेते हैं उसके बाद यहां आता है जेंडर हमने सेलेक्ट किया है यहां हम कर देते हैं listener करना है यहां मैं इसमें बढ़ता हूं ठीक है यह एडिस अपना यहां बढ़ते लिए इसके वहских दे दिस ने हो वो इस्न करेंगे लोक सिल जो भी आपका लगता है वे मीं सरन करेंगे उसके बादता है दुस्तों आपका पिन? यहां अपना PIN CODE भढ़ देते हैं नीचे देखो दोस्तो प्रेजेंट एड़ सेमेज प्रेजेंट एड़ सेमें तो आप किली करें देंगे उसका इंसिडेंट जो है डेट याई आपके साथ जो घटना हुई है वो किस दिनांकी है यहां डेट उसको मैंसन करेंगे याई बा यह फिल मैं कर देता हूं इसको पहले फिल करने के बाद समिट किया मैंने समिट करने के बाद दोस्तो हमें यह कंप्लेंट डिस्क्रिप्शन यानि हमें पूरी कंप्लीट डिस्क्रिप्शन अपनी कंप्लेंट का यहां सो करना है इंगलीस में चाहें हम इंगलीस में लिख स रिमार्क्स को खाली छोड़ें कोई दिक्कत नहीं है चाहे तो भढ़ सकते हैं उसके एक कंप्लेंट केटगरी या दोस्तों कंप्लेंट केटगरी या अगर आपके साथ फिजिकल वाइलेंस हुआ है वह आप इसमें सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर करेप्शन है या जो भी आप आपको इसमें suitable लगता है वह आप इसमें अपने mention करेंगे तो फिजिकल वाइलेंस हम सेलेक्ट करेंगे जो भी चाहें सेलेक्ट कर सकते हैं आप अपने according ठीक है उसके बाद आता है nature of allegation आपको nature of allegation क्या है या धमकी दी गही है या फिर आपको torture किये जा रहा है harassment किया जा र ID यानि आप अपना आथार कार्ड यहाँ upload करेंगे यह और कुछ और भी document आपका है तो वह भी आप यहाँ से upload कर सकते हैं दोस्तों PDF file आप और आपको यहां Mention करेंगे 200GB की PDF file आप यहाँ upload कर सकते हैं यहां मैं आधार कार्ट को submit करके इसमें करके save submit कर दूँगा तो दोस्त को mention करने के बाद दोस्तों आता है आपका police station आप अपनी police station पे किलिक करकर उसको submit कर देंगे तो दोस्तों submit करने के बाद एक शिकाय संख्या generate होगी और एक PDF फाइल भी आप वहाँ से download कर सकते हैं दोस्तों सिकाय संख्या के माध्यम से आप अपना जो सिकायत का status है वो रेगुलर्ली चेक कर सकते हैं